अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू dear students, hope you are doing great. I am doing fine. BA part 2 के english के एग्ज़ाम में आपके पास मुख्तलिफ टॉपिक्स होते हैं जिनमें से किसी एक टॉपिक के ऊपर आपने essay लिखना होता है। punjabuniversity में जो पेपर आता है उसमें आपको 5 टॉपिक्स की चॉइस दी जाती है। मैंने गुज़िश्ता 10 सालों के क्वेश्चन पेपर्स को एनालाइज किया है, उनमें करीबन 2 टू 3 टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो सोशल इवल पे लग रहे होते हैं। कम अज कम एक टॉपिक तो ऐसा होता ही है जो सोशल वैल्यू पे लग रहा होता है। मैं अपने स्टूडेंट्स को कहा करता हूँ आप दो essay तैयार कर लें, एक social evils का कर लें, एक सोशल वैल्यूज का कर लें। 110% आप कोई भी essay सॉल्व कर पाएंगे। और चूंकि essay का क्वेश्चन 25 मार्क्स का होता है, ये आपको पास करवाने या फेल करवाने में अहम किरदार अदा करता है। बढ़ते हैं multi-topic essay की तरफ। तो एग्जाम्पल के तौर पर ये आपके सामने मैंने कुछ टॉपिक्स लिखे हुए हैं जो टॉपिक्स आते रहे हैं, इनमें से कोई टॉपिक आ जाए या इस तरह का कोई दूसरा टॉपिक आ जाए जो मुआशरे की बुराई हो, आप ये वाला essay इस्तेमाल करेंगे। वहां पर टेररिज्म, करप्शन, पोल्यूशन, इनकी एक्सप्लेनेशन मैंने multi topic letter to editor वाली वीडियो के अंदर की हुई है। अगर आप इनका मतलब जानना चाहते हैं, एक्सप्लेनेशन जानना चाहते हैं तो उस वीडियो को देख लीजिएगा। letter to editor वाली वीडियो का लिंक मैं ऊपर आई बटन में छोड़ दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। यूट्यूब के ऊपर और essay भी मौजूद हैं, लेकिन इतना लेंथी essay आपको नहीं मिलेगा। इसकी प्रॉपर लेंथ है 25 मार्क्स का essay आपने अटेम्प्ट करना होगा, जिसमें से 5 मार्क्स आउटलाइन के हैं। बाज़ बच्चे आउटलाइन छोड़ाते हैं, तो आउटलाइन छोड़ाने का मतलब ये है कि 25 में से 5 मार्क्स तो आप खुद ही छोड़ा है। ये जो 5 पॉइंट्स नंबरिंग के साथ 1 2 3 4 5 मैंने लिखे हुए हैं, ये आउटलाइन है इस essay की। अगर आप आउटलाइन लिखेंगे तो 5 मार्क्स मिलेंगे, आउटलाइन नहीं लिखेंगे तो 5 मार्क्स डिडक्ट हो गए। दूसरा, आउटलाइन की आप नंबरिंग करेंगे 1 2 3 4 5, नंबरिंग करेंगे तो एग्जामिनर को पता चल जाएगा देखते ही कि 5 पॉइंट्स लिखे हुए हैं और 5 मार्क्स की आउटलाइन होती है। अगर आप 5 पॉइंट्स नहीं लिखते, 4 पॉइंट्स लिखते हैं तो एक मार्क आपका वैसे ही चला गया। दूसरी बात ये कि जब आप लेफ्ट साइड के ऊपर मार्जिन लगाते हैं अपने पेपर के ऊपर, वो मार्जिन 1 इंच का आप लगा रहे हैं, जितना भी लगा रहे हैं, अक्सर बच्चे उस मार्जिन से लेफ्ट साइड के ऊपर मार्जिन से बाहर नंबरिंग करते हैं, जबकि आपने उस मार्जिन के अंदर नंबरिंग करनी होती है। मार्जिन से आगे मार्कर से 1 2 3 4 5 की नंबरिंग करें। मार्जिन से जो चीज़ बाहर होती है, असल में आप ये कहना चाह रहे होते हो एग्जामिनर को कि ये पेपर से बाहर है, इसको आप चेक ना करें, तो मार्जिन के अंदर नंबरिंग कीजिएगा। आउटलाइन को देख लीजिएगा। No society is void of problems and issues, कोई भी मुआशरा ऐसा नहीं वॉइड ऑफ जो खाली हो प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज, मुख्तलिफ किस्म के मसाइल से। इनफैक्ट दर हकीकत every society is a combination of good and evil, हर मुआशरा अच्छाइयों और बुराइयों का मजमुआ होता है। Dash has become a horrific problem in the society nowadays. अब जो भी आपको टॉपिक आया होगा सोशल इवल के एतबार से, वो आपने यहाँ पर फिट कर देना। मिसाल के तौर पर हम करप्शन लेके चलते हैं, बदउनवानी, तो यहाँ पर करप्शन फिट करता जाऊंगा मैं। आप अपने पेपर के एतबार से जो टॉपिक आप सिलेक्ट करेंगे उसको यहाँ पर पुट कर लीजिएगा, लेकिन इस चीज का ध्यान रखना है वो हो सोशल इवल ही, मुआशरे की कोई बुराई हो, बुरी बात हो मुआशरे के अंदर, मुआशरे की अच्छाई ना हो। मिसाल के तौर पर सोशल इवल है करप्शन, और मुआशरे की अच्छाई है यूनिटी, इत्तेहाद, एजुकेशन, ये एक अच्छाई है। आपने इवल फिट करनी है यहाँ पर। Corruption has become a horrific problem in the society nowadays. आजकल मुआशरे के अंदर बदउनवानी एक खौफनाक मसले की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। Corruption is not such a problem as exists only in our country. बदउनवानी कोई ऐसा मसला नहीं है जो सिर्फ हमारे मुल्क में ही हो। Its influence is widespread, इसका असर वसी है and affects a lot of countries, और बहुत से मुल्कों को मुतासिर करता है। Usually one problem leads to another, आमतौर पर एक मसला दूसरे मसले तक ले जाता है, एक यानी एक मसले की वजह से दूसरा मसला पैदा हो जाता है। But corruption leads to a lot of troublesome issues in the society, लेकिन बदउनवानी एक ऐसा मसला है कि इसकी वजह से बेशुमार मसाइल जन्म लेते हैं। The problem of corruption can be controlled through effective planning, strategic implementation and sagacious foresight. The problem of corruption, बदउनवानी का मसला, can be controlled, इसको कंट्रोल किया जा सकता है, काबू पाया जा सकता है। इफेक्टिव प्लानिंग, अगर हम मुअस्सर तरीके से मंसूबाबंदी तरतीब दें, स्ट्रेटेजिक इम्प्लीमेंटेशन और हिकमत अमली के साथ उसका निफाज करें, सगेशियस फोरसाइट और दानिशमंदाना पेशबीनी रखते हों। सगेशियस का मतलब अक्लमंदाना, फोरसाइट का मतलब होता है किसी मामले को अपनी फरासत से पहले ही भांप लेना, यानी आने वाले हालात का पहले ही अंदाज़ा कर लेना। और अगर हमारे अंदर इतनी दानिशमंदी हो कि आने वाले हालातों, वाक़यात और इस मसले की वजह से जो मसाइल जन्म ले सकते हैं उनका हमें पहले से ही इदराक हो जाए, तो फिर हम इस मामले का अच्छा हल कर सकते हैं। तो ये जो आपकी आउटलाइंस होती हैं ये बेसिकली आपके हर पैराग्राफ की पहली लाइन होती है। तो इन्हीं आउटलाइंस के मुताबिक फिर हम आगे ऐसे लेके चलते हैं। जैसे फर्स्ट लाइन मैंने no society is void of problems वाली लिखी, अब फर्स्ट पैराग्राफ में फर्स्ट लाइन यही लिखी जाएगी। फर्स्ट पैराग्राफ देखिएगा, no society is void of problems and issues, कोई मुआशरा ऐसा नहीं जो मसाइल के बगैर हो। In fact every society is a combination of good and evil, दर हकीकत हर मुआशरा ही अच्छाई और बुराई का मजमुआ है। Light is the proof that darkness exists, रोशनी, नूर इस बात का सबूत है कि तारीकी मौजूद है। Brightness of the day itself predicts the darkness of the upcoming light, दिन की रोशनी प्रेडिक्ट्स, पेशन गोई करती है, darkness of the upcoming night, के आने वाली रात तारीक होगी, यानी रोशनी के साथ अंधेरा है, अंधेरे के साथ रोशनी है। The existence of disease suggests the existence of treatment, बीमारी का वजूद इस बात की तजवीज़ देता है, इस बात की तरफ इशारा करता है एग्जिस्टेंस ऑफ ट्रीटमेंट का, इसका इलाज भी कहीं ना कहीं होगा, though it may not be discovered yet. हाँ, ये हो सकता है कि इंसानों ने अभी दरियाफ्त ना किया, लेकिन अगर बीमारी उतरी जमीन पर तो इसका इलाज भी उतरा। Discomfort is the direct absence of comfort, इसी तरह बेचैनी बराह रास्त चैन के ना होने का नाम है। अगर सुकून खत्म हो तो बेसुकूनी हो जाती है, यानी ऑपोजिट्स पाए जाते हैं मुआशरे में, दोनों किस्म की चीजें, अच्छाइयाँ बुराइयां पाई जाती हैं। Similarly the thing that disturbs the balance and poise in society is considered to be a problem और एन इविल। इसी तरह वो चीज जो मुआशरे के ठहराव को और तवाजुन को खराब करे is considered to be a problem, उसको एक मसला कहा जाता है, एन इविल या बुराई कहा जाता है। A man's life is a beautiful amalgamation of beauty and ugliness, इंसान की जिंदगी हुस्न और बदसूरती का खूबसूरत इम्तजाज है। कंफर्ट एंड डिस्कम्फर्ट, आसानी और बेआरामी का। लाइट एंड डार्कनेस, रोशनी और तारीकी का। गुड एंड इवल, अच्छाई और बुराई का। इंसान की जिंदगी में ये दोनों चीजें पाई जाती हैं। Man is in a state of constant struggle to sustain good and avoid evil. इंसान मुसलसल जिद्दोजहद की हालत में है टू सस्टेन गुड, कि अच्छाइयों को कायम रखे, अवॉइड इवल और बुराइयों से बच सके। Man is always striving to find new solutions to the new problems. इंसान हमेशा नए मसाइल के नए हल तलाश करने के लिए कोशां रहता है। जैसे कि कार्ल पॉपर ने कहा, all life is problem solving, तमाम जिंदगी ही मसाइल के हल करने का नाम। अब बच्चे आमतौर पर कोटेशंस भी इस्तेमाल नहीं करते। जब आप 25 मार्क्स का ऐसे अटेम्प्ट कर रहे हैं ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर तो आपको कोटेशंस तो लिखनी ही होंगी, और कोटेशंस लिखने का ये फायदा भी होता है आपकी लेंथ लंबी हो जाती है, आपको लिखना कम पड़ता है लेकिन सफ़े ज़्यादा हो जाते हैं और इससे फ़र्क पड़ता है। बहुत से लोग कहते हैं कि नहीं जी क्वालिटी मैटर्स लेकिन लेंथ का इतना मसला नहीं होता। ऐसा नहीं है, क्वालिटी भी मैटर करती है और एकेडमिक राइटिंग के अंदर, पेपर्स के अंदर, खास तौर पर पाकिस्तान में लेंथ भी मैटर करती है। All life is problem solving, तमाम जिंदगी मसाइल का हल है। मैंने इसके अंदर चंद ऐसी जनरल कोटेशंस लगाई हैं जो कहीं पर भी फिट हो जाएंगे। आप इसको एज इट इज लिख देंगे, सिर्फ ब्लैंक्स के अंदर टाइटल लिख देंगे अपना। नेक्स्ट पैराग्राफ में कहता है dash has become a horrific problem in the society nowadays. Dash में हमने करप्शन लगाया था। बदउनवानी आजकल मुआशरे के अंदर एक खौफनाक मसले की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। It is not a new problem, ये कोई नया मसला तो नहीं है, but its magnitude has multiplied now, लेकिन इसका हुजम मल्टीप्लाइड नाउ अब कई गुना हो चुका। Corruption has a bad effect on youth as well as on old people directly और इनडायरेक्टली। बदउनवानी नौजवानों पर और बूढ़े लोगों पर बिल वास्ता या बिला वास्ता असर डालती ही है। No section of society is safe from the heat being emitted from this fire. इस आग से उठने वाली हरारत से मुआशरे का कोई तबका भी महफूज नहीं। One of the most troublesome and depressing aspects of the problem is that people are ignorant of the gravity of the prevailing situation of dash. One of the most troublesome and depressing aspects of this problem, इस मामले का सबसे ज्यादा परेशान कुन और अजियतनाक पहलुओं में से एक पहलू ये भी है कि the most people are ignorant of the gravity of the prevailing situation. Gravity, संगीनी, प्रिवेलिंग सिचुएशन, मौजूदा सूरत हाल, करप्शन की मौजूदा सूरत हाल की संगीनी से बहुत से लोग इग्नोरेंट ऑफ, तगाफुल बरतते हैं, गफलत में पड़े हुए हैं, उनको इदराक ही नहीं है कि मामला कितना संगीन है। Lower levels of literacy in the society also contribute to this sort of unimaginable disregard of our own problems. Lower levels of literacy, चूंकि ख्वांदगी की शरह बहुत कम है, लोग बहुत कम पढ़े लिखे हैं हमारे मुआशरे के अंदर। Contribute to this sort of unimaginable disregard, ये बात भी बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट करती है, अपना हिस्सा डालती है। गफलत पाई जाती है हम लोगों के अंदर ऑफ our own problems, हमारे अपने मसाइल के बारे में। कहता है जी यहाँ पर लोगों को एजुकेशन बड़ी कम है, उसकी वजह से बहुत ज्यादा गफलत पाई जाती है। ऐसी गफलत का नाकाबिल तसव्वुर हैरानगी होती है। एज सोक्रेटिस सेड, जैसे सुकरात ने कहा था, the only good is knowledge and the only evil is ignorance. वाहिद अच्छाई इल्म है और वाहिद बुराई जहालत है।
Dash is not such a problem as exist only in our country. अगला मसला ये है कि करप्शन ऐसा मसला नहीं है जो सिर्फ हमारे ही मुल्क में। Its influence is widespread and affects a lot of countries. इसका असर वाइड स्प्रेड, वसी पैमाने पर फैला हुआ है। Affects a lot of countries, बहुत से मुल्क इससे मुतासिर हैं। Specially the third world countries are its hard hit victims. खासकर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, तीसरी दुनिया के ममालिक, वो ममालिक जो बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता नहीं है, जिनमें पाकिस्तान भी फॉल करता है तकरीबन, खासकर तीसरी दुनिया के ममालिक are its hard hit victims, ऐसे शिकार हैं इसके हार्ड हिट जो इससे सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए। इससे सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले तीसरी दुनिया के गरीब ममालिक हैं। The third world countries are poor countries, तीसरी दुनिया के ममालिक गरीब ममालिक हैं। That are striving to achieve better standards of living for the citizens, जो स्ट्राइविंग, जो सख्त जिद्दोजहद कर रहे हैं achieve better standard of living, कि अच्छा मयार ज़िंदगी हासिल कर पाएँ अपने शहरियों के लिए। But due to the lack of resources and development, लेकिन चूंकि उनके पास वसाइल की कमी है, डेवलपमेंट तरक्की की कमी है, a lot of new and grave problems keep on arising, बहुत से नए और संगीन मसाइल कीप ऑन अराइजिंग उठते रहते हैं। Corruption is one of the bigger problems that they have to face, और इन मसाइल में से that they have to face जो उनको सामना करना पड़ते हैं, corruption is one of the bigger problems, बदउनवानी बड़े मसलों में से एक है। Usually the developed and powerful countries of the world that claim to be super powers, आमतौर पर डेवलप्ड तरक्की याफ्ता पावरफुल कंट्रीज और ताकतवर ममालिक दुनिया के that claim to be super powers, जिनका ये दावा है कि वो दुनिया की सुपर पावर्स हैं, proclaim to be the biggest and keenest supporters of human rights, proclaim और वो खुलम खुला ये ऐलान करते हैं कि वो सबसे बड़े कीनेस्ट और सबसे पुरजोर सपोर्टर्स हमायती हैं ह्यूमन राइट्स, इंसानों के हकूक के। वो ममालिक दुनिया के अंदर जो बड़े ताकतवर हैं, सुपर पावर्स अपने आप को समझते हैं, करते क्या है? Exploit the situation of corruption in the under developed countries, वो इन कम तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर बदउनवानी की सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हैं, एक्सप्लॉइट इस्तेहसाल करते हैं, उसको गलत अपने मकासद पूरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे करप्ट लीडर्स हैं उनको खरीद लेते हैं और उनको सपोर्ट करते हैं उनकी करप्शन के लिए और फिर उनके जरिए कंट्रोल रखते हैं उस कंट्री के ऊपर, जैसे हमारे मुल्क में हो रहा है। They use this situation to their own benefit and blackmail these weaker countries. वो इस सूरत हाल को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं और इन कमज़ोर ममालिक को ब्लैकमेल करते हैं एंड नेशंस और इनकी कौमों को ब्लैकमेल करते हैं to work for their interest, ताकि वो उन ताकतवर ममालिक के मुफादात के लिए काम करें। But they forget the saying that, लेकिन वो ये मकूला भूल जाते हैं, a nation that values its privileges above its principles loses both. एक ऐसी कौम जो अपनी सहूलियात को अपने उसूलों पर फौकियत देती है, लूजेस बोथ, वो दोनों ही खो देती है, ना उसके पास सहूलियत बचती है ना उसके पास असूल बचते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ में बात हो रही, usually one problem leads to another, आमतौर पर एक मसला दूसरे मसले को जन्म देता है। But corruption leads to a lot of troublesome problems in society, लेकिन बदउनवानी बहुत से परेशान कुन मसाइल को जन्म देती है मुआशरे में। Corruption has started to become a Of disaster and destruction. बदउनवानी अब मुआशरे के अंदर तबाही की अलामत बन चुकी है। डिजास्टर एंड डिस्ट्रक्शन यानी तबाही, बदउनवानी मुआशरे के अंदर तबाही की अलामत बन चुकी है। It is weakening the unity of our nation and hampering the progress of our country. ये हमारे कौम के इत्तेहाद को कमजोर कर रही है, हैम्परिंग, स्टॉपिंग, और हमारे मुल्क को तरक्की से रोक रही है। Corruption has become such a monster as affects the poor people as well as the well to do equally at times. बदउनवानी तो एक ऐसा मॉन्स्टर, एक ऐसी बला बन चुकी है जो गरीब लोगों को, वेल टू डू और खाते पीते लोगों को इक्वली एट टाइम्स बाज़ औक़ात बराबरी की सतह पर मुतासिर करती है। बाज़ औक़ात तो दोनों बराबर मुतासिर हो रहे होते हैं। Being a cause of disunity of nation, और चूंकि ये मसला कौम के मुंतशिर होने का बायस है, इनके इत्तेहाद के अंदर खराबी पैदा करता है, तो corruption is reducing the influence of our country in the international scenario. अगर बैनुल अक़वामी मंजरनामे में देखा जाए तो हमारा मुल्क बदउनवानी की वजह से अपने असर को खोता जा रहा है। Corruption is spreading like a wildfire and destroying the peace of mind as well as the peace of society. बदउनवानी जंगल की आग की तरह फैलती जा रही है और हमारे जहन और मुआशरे के सुकून को बर्बाद कर रही है। It is affecting the mental and physical health of people. ये लोगों की जहनी और जिस्मानी सेहत को मुतासिर कर रही है। Our territorial integrity may suffer from the problems arising from the issue of dash, as every action has a reaction. Our territorial integrity, हमारी इलाकाई सालमियत यानी हमारे मुल्क की सलामती, may suffer from the problems arising from the issue of corruption. बदउनवानी से पैदा होने वाले मसाइल की वजह से हमारे इलाके की सालमियत भी मुतासिर हो सकती है। As every action has a reaction, क्योंकि हर अमल का एक रद्द अमल होता है। And a lot of small actions add up to produce a huge reaction. और अगर बहुत से छोटे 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 अमल जमा हो जाएं तो उसका बहुत बड़ा रद्द अमल आता है। The economy of our country is already going through a rough period and the problem of dash has become an influential contributor to it. हमारे मुल्क की मईशत पहले ही से going through a rough period, बुरे हालात का शिकार है, बुरे दौर से गुजर रही है। करप्शन का मसला has become an influential contributor to it. Influential बाअसर, कंट्रीब्यूटर हिस्सा डालने वाला, और करप्शन का मसला इसमें एक बाअसर रुकन है, हिस्सा डालने वाला। It has produced a nasty influence on our new generation. हमारी नई नस्ल के ऊपर इसने बड़ा बुरा असर छोड़ा है। Our youth is going astray due to its effects. इसके असरात की वजह से हमारी नौजवान नस्ल गोइंग एस्ट्रे, गुमराह हो रही है। It is deviating them from the right path. ये उनको दुरुस्त रास्ते से दूर लेके जा रहा है, सिरात मुस्तकीम से भटका रहा है। पॉइजनिंग देयर मेंटल अप्रोच, उनके दिमागी नज़रियात को, तरीक़ेकार को, ज़िंदगी गुजारने के बारे में ख्यालात को पॉइजनिंग, जहरीला करता जा रहा है। आगे फिर कोटेशन आ जाती है। I became convinced that non cooperation with evil is as much a moral obligation as is cooperation with good.
Martin Luther King Junior ने कहा कि मैं इस बात का कायल हो गया हूँ कि बुराई के साथ तआवुन ना करना भी उतना ही मॉरल ऑब्लिगेशन, आपका इखलाकी फ़र्ज़ बनता है जितना कि अच्छाई के साथ तआवुन करना। यानी अच्छाई के साथ तआवुन करना भी ज़रूरी है, लेकिन बुराई के साथ तआवुन ना करना भी ज़रूरी है। The problem of corruption can be controlled through effective planning, strategic implementation and sagacious foresight. ये वही पांचवा पॉइंट जो हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं आउटलाइन में। The role of public is also very important in eradicating corruption from society. अवाम का किरदार भी बड़ी अहमियत का हामिल है मुआशरे से करप्शन को ख़त्म करने में, as they can contribute through their individual efforts as well as through the role of NGOs, क्योंकि वो अपनी इनफरादी कोशिशों के जरिए इसमें हिस्सा डाल सकते हैं, अपना किरदार अदा कर सकते हैं, as well as through the role of NGOs, और फिर NGOs बना के मुआशरे की फलाह बहबूद के लिए काम कर सकते हैं। Government should take immediate action in order to counteract the effects of corruption. Government को चाहिए कि फौरन इकदामात करे करप्शन के असरात को ख़त्म करने के लिए। Government should also take practical steps to address the root cause of corruption. Corruption की जड़ों को ख़त्म करने के लिए हुकूमत को अमली इकदामात करने चाहिए, और एल्स अगर ऐसा ना किया तो फिर this problem will furthermore deteriorate the already worse condition of moral values in the society. ये मसला फर्दरमोर मजीद डिटेरियोरेट अबतर कर देगा, ख़राब कर देगा। Already worse condition of moral values in the society, मुआशरे के अंदर इखलाकी अकदार की पहले ही से बुरी सूरत हाल मौजूद है, ये मसला उसके मजीद बिगाड़ का बायस बनेगा। A systematically well organized program, हिकमत अमली के साथ उम्दा इंतजाम वाला एक मंसूबा चाहिए to cope up with corruption, ताकि करप्शन का मुकाबला किया जाए, इससे निपटा जा सके। Being away from Islamic teachings and Islamic lifestyle has been a fundamental contributor to corruption. इस्लाम की तालीमात से और इस्लामी ज़िंदगी से दूर होना एक बहुत बड़ा किरदार है करप्शन के बढ़ाने में। Islamic teachings have a solution for every problem that man has to face in this world. इस्लाम की तालीमात में हर उस मसले का हल मौजूद है जो इंसान को इस दुनिया में सामना करना पड़ता है। लिहाजा हमें अपनी बुनियादी इस्लामी अकदार की तरफ वापस लौटना होगा and start following Islamic teachings in order to reduce the volume of problems such as corruption. और फिर इस्लामी तालीमात पर दोबारा से अमल करना शुरू करना होगा ताकि करप्शन जैसी मसाइल के हुजम को कम किया जा सके। Positive attitude and the practicality of our approach are crucial. Positive attitude, मुस्बत रवैये से आप चल रहे हो इस मामले के तदारुक के लिए, and the practicality of approach, और हमारा तरीकाकार अमली तौर पर दुरुस्त हो, ऐसा ना हो कि ख्वाबी ख्याली तौर पर बातों के हद तक तो वो दुरुस्त हो लेकिन अमली तौर पर उसको नाफिज न किया जा सके। Practicality of our approach are crucial. ये दोनों बातें, मुस्बत रवैया और हमारे तरीक़ेकार का अमली तौर पर मुमकिन होना क्रूशल, बहुत अहमियत का हामिल है to eliminating the problem of corruption from the society, ताकि सोसाइटी से, मुआशरे से करप्शन के मसले को ख़त्म किया जा सके। एज योगी सेज, जैसे कि योगी ने कहा, in theory there is no difference between theory and practice. नजरियाती तौर पर बात की जाए तो नजरिए और अमल में कोई फ़र्क नहीं, but in practice there is, लेकिन अमली तौर पर बात किया जाए तो नज़रिए और अमल में बड़ा फ़र्क हो जाता है। नहीं, कहने का मतलब ये है कि बाज़ औक़ात ऑन पेपर चीज़ें कुछ नज़र आ रही होती हैं, लेकिन जब आप प्रैक्टिकली उनको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं तो आपको पता चलता है कि इसमें बहुत से पहलू ऐसे थे जो हमारी नज़रों से ओझल थे। ये था social evils का essay। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
ਤੁਰ ਜਾਣੇ ਨੇ ਸਭ ਰੰਗ ਰੰਗੀਲੇ, ਬਸ ਨਾਮ ਖੁਦਾ ਦਾ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਦਮ ਦਮ ਨਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਕਹਿਣਾ।